Hello everyone, welcome to another lecture of organizational behavior and today our topic is disciplines that contribute to the OB field. हम वो एरिया ऑफ स्टडी देखेंगे जो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं organizational behaviour की फील्ड के अंदर, ठीक है। मीन के वो सब्जेक्ट या वो एरिया ऑफ स्टडी जो कि कंट्रीब्यूट करते हैं ओबी की फील्ड के अंदर। तो हमारे पास नंबर वन है psychology, उर्दू में नफ्सियात कहते हैं। Scientific study of human mind and its function including conscious and unconscious phenomena. Psychology basically Greek Greek का वर्ड है, ठीक है, ग्रीक से आया हुआ वर्ड है जो ड्राइव किया गया ग्रीक से। साइकी मीन सोल और लोगी मीन स्टडी। तो इंसान की सोल की या दिमाग की जो स्टडी होती है उसको psychology कहा जाता है। Scientific study of human mind, इंसानी दिमाग की जो साइंटिफिक स्टडी है एंड इट्स फंक्शन, और वो किस तरह से काम करता है, including conscious and unconscious phenomena, और वो कौन से काम जानबूझ के या बिना जाने जो वाक़ हो रहे होते हैं, फिनोमिना हो रहे होते हैं, इनके बारे में जो भी स्टडी होगी हम उसको psychology स्टडी कहेंगे। कि जो भी कॉन्शियस और अनकॉन्शियस फिनोमिना भी होंगे वो भी इसी के अंदर आ जाएंगे हमारे पास। In psychology we study about learning, perception, personality, emotions, training, leadership, motivation, job satisfaction, working design, work stress, employee selection and performance appraisal. These all factors are important for field of OB. Psychology के अंदर हम स्टडी करेंगे learning के बारे में, सीखने के बारे में, perception, चीज़ों के बारे में, हमारी perception के ख्यालात क्या हैं, पर्सनैलिटी, शख्सियत के बारे में बात करेंगे, इमोशन, जज्बात के बारे में, ट्रेनिंग, तरबियत, लीडरशिप, दूसरों को लीड करना, हुक्मरानी करना, उनको आगे लेके जाना, मोटिवेशन, हौसला अफजाई करना, जॉब सेटिस्फेक्शन, काम के वक्त इत्मीनान होना, वर्किंग डिज़ाइन के वर्क को किस तरह से डिज़ाइन करना है, वर्क स्ट्रेस, तनाव, काम का तनाव के बारे में बात की जाएगी, एम्प्लॉय सिलेक्शन, एम्प्लॉय की सिलेक्शन कैसे होती है, उसको कैसे चूज़ किया जाता है, और परफॉर्मेंस अप्रेजल, कारकर्दगी की, की जो इनामात हैं, जो कंपनसेशन है, उन तमाम फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है psychology की स्टडी के अंदर, और ये बड़े इंपॉर्टेंट है ओबी की फील्ड के अंदर। तो अब psychology में बेसिकली हम यही स्टडी करते हैं कि इंसान का attitude क्या है, उसकी पर्सनैलिटी क्या है, emotions क्या है, परसेप्शंस क्या हैं। ये तमाम चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी इंसान के लिए, इंसान के अंदर। और इन्हीं को देख दाख के मोस्टली जो हमारे जो एचआर वाले होते हैं वो एम्प्लॉय को हायर कर रहे होते हैं कि उसकी पर्सनैलिटी हमारी ऑर्गेनाइजेशन में मैच करेगी कि नहीं करेगी, उसके emotions की तरफ वो कैसा है, ठीक है, जज्बाती है कि नहीं है, सोच समझ के काम करता है, उसकी डिसीजन रैशनल है या इमोशनल है, ये सारी बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। तो psychology focus on mentality of individual which play a very important role that how individual will behave in the organization. Psychology जो है वो फोकस करती है किसी इंडिविजुअल की मेंटालिटी के ऊपर, ठीक है, जो कि बड़ा अहम किरदार अदा करती है कि वो इंडिविजुअल किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बिहेव करेगा। जिस तरह के उसकी मेंटालिटी होगी, जिस तरह के उसकी पर्सनैलिटी, इमोशन, perception, मोटिवेशन जो होंगी, उसी तरह से वो बिहेव करेगा और उसका बिहेवियर जो है वो ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर बड़ा इफेक्ट करेगा। तो पहली जो डिसिप्लिन है, पहला जो फील्ड ऑफ एरिया है जो स्टडी स्टडी का एरिया जो है वो इम्पैक्ट करता है ओबी पे, वो है psychology. सेकंड हमारे पास है sociology, the study of human society, Urdu में इसको इमरानियात कहा जाता है। Psychology focus on the individual, sociology study the behaviour of people within a group. Psychology है वो इंडिविजुअल के ऊपर स्टडी करती है, उसकी मेंटालिटी के ऊपर स्टडी करती है, लेकिन जो sociology है ये बेसिकली बिहेवियर, हमारा रवैया कैसा होता है लोगों का इन ग्रुप के अंदर, ठीक है, कि लोग आपस में ग्रुप के अंदर हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हैं, आपस में उनका आपस में रवैया कैसा है, बिहेवियर कैसा है, इसकी स्टडी को जब हम किया जाता है, इसके बारे में सॉरी जब स्टडी की जाती है उसको हम कहते हैं sociology. In OB sociology help to understand to examine the study of group behaviour with an organization. अब ऑर्गेनाइजेशन के ओबी के अंदर sociology हमें हेल्प करती है कि हम समझ सकें और एग्जामिन कर सकें जो स्टडी है ऑफ ग्रुप बिहेवियर, ग्रुप में लोगों का जो बिहेवियर है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उसको समझ सकें, उसको एग्जामिन कर सकें। स्टडी अबाउट ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर, कि हम इसमें ऑर्गेनाइजेशन कल्चर, ऑर्गेनाइजेशन की सकाफत क्या उसके बारे में स्टडी करते हैं। फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी, जो ऑर्गेनाइजेशन की रस्मी नज़रिए हैं उनके बारे में बात की जाती है। एंड स्ट्रक्चर, उसका ढांचा क्या उसके बारे में बात की जाती है। Organizational technology, communication, power and conflict, इसमें ऑर्गेनाइजेशन के अंदर टेक्नोलॉजी का क्या इस्तेमाल हो रहा है, कम्युनिकेशन, लोग राब्ता कैसे करते हैं, ताकत के बारे में बात की जाती है, और कॉन्फ्लिक्ट, आपस में जो झगड़े हैं उनके बारे में बात की जाती है। तो sociology बेसिकली हमें मददगार साबित होती है कि ग्रुप के अंदर लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं उसकी स्टडी करने में हमें मददगार साबित होती है, ताकि अगर लोगों में कॉन्फ्लिक्ट का इशू हो, पावर का इशू हो, कम्युनिकेशन का इशू हो, तो उसको हम बेहतर तरीके से रिजॉल्व कर सकें। sociology हमें इन मामलात में हेल्प देती है, मदद देती है। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है social psychology, ठीक है। ये बेसिकली दोनों का psychology और sociology का एक कह सकते हैं कम्बिनेशन हमें बताया गया है। Generally consider as a branch of psychology, social psychology को psychology की ब्रांच कहा जाता है। Focus on the concept of both psychology and sociology to focus the people's influence on one another और विद ईच अदर। इस, अब इसमें फोकस किया जाता है किस कॉन्सेप्ट पे, इस तसव्वुर पे जो कि बोथ है psychology और sociology. इसमें हम psychology और sociology दोनों के तसव्वुरात पे फोकस करेंगे कि इंसान जो है पीपल कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं एक दूसरे के ऊपर या विद ईच अदर, कि लोगों का एक दूसरे पे क्या असर होता है या एक दूसरे के साथ क्या असर होता है। Social psychology help to measure and understand the change in attitude of people, focus on their communication pattern and how they can build trust with with each other. Social psychology हमें मददगार साबित होती है कि हम मेजर कर सकें, पैमाइश कर सकें एंड अंडरस्टैंड और समझ सकें change in attitude of people, कि लोगों का attitude कैसे चेंज हो रहा है एक दूसरे के साथ रहने की वजह से, ठीक है। जैसे कि आपको बचपन में कहा जाता होगा कि इसके दोस्त ने इसको बिगाड़ दिया है, तो आपके एक दोस्त का दूसरे दोस्त पे इन्फ्लुएंस हो रहा होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली स्टडी करता है social psychology कि एक शख्स का दूसरे शख्स पे क्या असर हो रहा है, उसके attitude में किस तरह से चेंज आ रहा है। Focus on their communication pattern, वो आपस में किस तरह से बातचीत करते हैं, and how they can build trust with each other, और आपस में किस तरह से इनमें ट्रस्ट पैदा करना है, इसके बारे में जो स्टडी की जाती है उसको हम social psychology कहते हैं।
बेसिकली कि एक दूसरे पर लोगों का क्या असर होता है, उसकी जो स्टडी है वो social psychology कहलाती है। नेक्स्ट हमारे पास लास्ट है anthropology, इंसान का मुताला, ठीक है, उसको उर्दू में कहते हैं इंसान का मुताला, ह्यूमन स्टडी, ठीक है। Related to the study of human being, human society, its culture and the development that how we human have been change over the year. इसकी जो anthropology है ये ताल्लुक़ रखती है इंसानों की स्टडी से, इंसानों के माशरे से, ह्यूमन सोसाइटी से, उसके कल्चर से एंड डेवलपमेंट, और किस तरह से तरक्की हुई है हम इंसानों के अंदर ओवर द ईयर, सालों तक, कि साल जैसे गुजरते गए हैं हम इंसानों में कैसे तब्दीली आई है, कितनी तरक्की आई है। Anthropology help us to understand the difference in value, attitude and behaviour between people in different countries within different organisation. Anthropology हमें मददगार साबित होती है ये समझने के लिए कि हर इंसान के अपने वैल्यूज़ और बिलीव्स होते हैं, कि उन डिफरेंस को समझा जाए। हर किसी का अपना attitude होता है, हर किसी की अपनी नुक्ते नज़र होते हैं, उनको समझा जाए। हर किसी का अपना बिहेवियर होता है between people in different country, हर मुल्क में हर किसी के अपने वैल्यूज़ हैं, अपने एटीट्यूड्स हैं, अपने बिहेवियर हैं, तो उनको समझने के लिए anthropology की स्टडी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से उनके वैल्यूज़ ये डेवलप हुए हैं, किस तरह से उनका ये बिहेवियर बना है, क्यों उनका attitude ऐसा है, डिफरेंट कंट्री के अंदर लोग ऐसे क्यों होते हैं और ऑर्गेनाइजेशन में भी क्यों होते हैं। तो इनके बारे में जो स्टडी की जाती है कि इंसान कैसे ओवर द ईयर डेवलप हुआ है, इस स्टडी को हम कहते हैं anthropology. तो ये मददगार साबित होती है कि हम बता सकते हैं कि एक इंसान इस तरह से बिहेव कर रहा है तो क्यों कर रहा है, क्या वजह है। तो इसको समझने के लिए anthropology जो है हमें काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होती है। तो यही में हमारा आज का जो लेक्चर है discipline that contribute in the field of OB, वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। स्लाइड्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप comment में मुझसे पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।